Hi everyone, welcome back to my channel. तो दोस्त, हम हैं अभी अपने कंस्ट्रक्शन साइट पे, जो कि हमारे लोकल में ही है, हमारे Jaunpur ज़िले में ही है। एक हमारे घर से, हमारे फार्म से ये पड़ता है करीब 10 से 12 किलोमीटर। समाधगंज मार्केट है, वहाँ पे उसी के जस्ट बगल में कुर्नी गांव है, वहाँ पे ये कंस्ट्रक्शन साइट है हमारी। और बात करेंगे इस फार्म के बारे में, क्या लंबाई है, क्या चौड़ाई है और टोटल किस तरीके से ये फार्म कंस्ट्रक्शन होगा। अभी तक जितने भी वीडियो आपने देखे होंगे, सारे फार्म हमने ट्रस पे बनाए हुए थे, लेकिन ये कुछ अलग तरीके से बीच में सपोर्ट दे करके बनाया जा रहा है, क्योंकि यहाँ पार्टी की डिमांड थी कि हमें ट्रस नहीं चाहिए, हमें जो है सेंटर में आप सपोर्ट दे दीजिए। तीन सपोर्ट देना है इसमें दो साइडों में, जैसा कि अभी आप दो साइडों में देख पा रहे हैं, एक इस तरफ और एक उस तरफ, बाहरी बाहरी तरफ दो सपोर्ट अभी फ़िलहाल के टाइम में ये फिक्स कर दिया गया है। अभी बाकी है दो सपोर्ट, तीन सपोर्ट सेंटर में। तो इसका पार्ट आता रहेगा टाइम टू टाइम, जितना भी वर्क कंप्लीट होता रहेगा। तो जो भी चैनल पे नए हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि आपको इसका नोटिफिकेशन मिले और आप वीडियो आसानी से देख पाए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो बात कर लेते हैं कि सबसे पहले फार्म की लंबाई 200 फीट 260 फीट है और इसकी चौड़ाई जो है तीस फीट है। तो 260 बाई 30 का ये शेड है टोटल और अठहत्तर सौ स्क्वायर फीट टोटल एरिया है। और गर्मियों में अगर बात करें तो 6000 चिक्स इसमें प्लेस हो जाएंगे 1.3 स्क्वायर फीट के हिसाब से। एक बर्ड के लिए 1.3 स्क्वायर फीट स्पेस। तो 6000 बर्ड गर्मियों में और ठंडियों में 1.2 पे कंपनियां देती हैं, या फिर आप शिफ्ट करेंगे अपना प्राइवेट तो 1.2 पे, तो उस हिसाब से पैंसठ सौ बर्ड ये ठंडियों का हो जाएगा। तो गर्मियों में 6000 और ठंडियों में पैंसठ सौ। और इसकी जो साइड से हाइट है फार्म की वो साढ़े छः फीट है। और ये जो जहाँ तक ब्रिक वर्क हुआ है पाँच इंच का, यहाँ से ऊपर साढ़े छः फीट है और जो इसका फाउंडेशन हुआ है वो ढाई फीट है। और सेंटर में अगर बात करें तो करीब ग्यारह फीट है। ये सेंटर की हाइट जो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे से ग्यारह फीट है।
तो इतना इतना जो हाइट है ये प्रॉपर ठीक रहेगा वेंटिलेशन के लिए, क्योंकि मेरे पास बहुत कॉल आते हैं कि सर क्या तीस फीट चौड़ाई रखना सही रहेगा आपके हिसाब से। तो मैं प्रैक्टिकली बता रहा हूँ कि मैंने अपना फार्म तो बाईस फीट ही बनाया था जब उस टाइम आठ साल पहले, क्योंकि उस टाइम हम लोग बिल्कुल नए थे फार्मिंग में। जो जैसा भी बता रहा था कि बोल रहा था कि बाईस फीट से ज़्यादा चौड़ा बनाएंगे तो गैस की प्रॉब्लम होगी। तो अब जब प्रैक्टिकल हुआ तब नॉलेज हुआ कि नहीं, कोई दिक्कत नहीं है तीस फीट में, बत्तीस फीट में, क्योंकि आपका मैनेजमेंट जो है वो प्रॉपर होना चाहिए। अगर आपके फार्म में पानी गिरेगा, पानी का लीकेज बना रहेगा तो लीटर गीला होगा, लीटर गीला होगा तो गैस बनेगी। तो ये अगर मैनेजमेंट आप कर ले जाते हैं तो आप चालीस फीट भी फार्म बनाइए, आप प्रॉपर वेंटिलेशन रखिए, फ़ैन लगाइए, तीस फीट चौड़ा रखिए ओपन फार्मिंग के लिए। जैसे सेमी ऑटोमेटिक फार्म हम लोग, ये सेमी ऑटोमेटिक फार्म बन रहा है तो ये तीस फीट है। इसमें आप बिल्कुल एक चीज़ ध्यान रखिए कि आपके फार्म में पानी नहीं गिरना चाहिए। अगर पानी गिरा तो चाहे वो बाईस फीट फार्म हो चाहे दस फीट फार्म हो चौड़ाई, गैस बननी तय है। तो ये चीज़ें हैं। तो एक सक्सेसफुली फार्म जो चल रहे हैं वो बाईस से तीस फीट रखा जाता है। जिसके पास ज़मीन है वो अपना तीस फीट बना ले रहा है। तो ये चीज़ें हैं। गैस बाईस फीट वाले में भी बनेगी, तीस फीट वाले में भी बनेगी। एक चीज़ है, अगर आप मैनेजमेंट नहीं कर पाएंगे। और जो भी इसमें लोहे लगे हुए हैं, जो भी आयरन की जो पोल हैं, वो सब साइड जो जो भी वर्टिकल खड़े होंगे वो सब डेढ़ इंच के पाइप हैं, स्क्वायर पाइप हैं और तेरह चौदह के जी के रेशियो में हैं जितने भी खड़े होंगे। और जो राफ्टर पाइपें हैं वो सब पंद्रह के जी के रेशियो में हैं, राफ्टर और पर्लिंग्स की पाइपें जो होंगी, क्योंकि एक पिलर से पिलर का गैप जो है बारह फीट है, तो इसकी वजह से उसका रेशियो थोड़ा सा बढ़ा दिया गया है। तो जैसे ही अगला काम होता है और जो भी यहाँ के एक्सपेंस हैं टोटल, अभी थोड़ा सा लोहे का रेट अस्सी रुपये के जी भाग गया है, तो थोड़ा सा रेट जाएगा ऊपर, तो सारा कुछ अपडेट आपको मिलता रहेगा। वीडियो पे आप बने रहिए, चैनल के साथ आप जुड़े रहिए, तो आपको सारी चीज़ें जो है प्रॉपर वे में पता चलती रहेंगी कि किस तरीके से। और आपको आने वाले वीडियोस में मैं बताऊंगा कि एक फार्म में कितने बर्ड पे और कितने डिस्टेंस पे एक आइडियल जो नियम होता है ड्रिंकर और फीडर का, क्या नियम होना चाहिए, कितना डिस्टेंस मैक्सिमम, कितना मिनिमम होना चाहिए एक ड्रिंकर से एक फीडर में, वो सारी चीज़ें मैं आपको क्लियर करूंगा। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।